आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ultrasound की रिपोर्ट में किस जगह mention होता है कि baby girl है या baby boy. ये वो क्वेश्चन है जो मोस्ट ऑफ द टाइम मुझसे किया जाता है। ultrasound report send कर देते हैं और कहते हैं कि मैम बताएं किस जगह mention है कि baby girl है या baby boy. So I thought to make an video on it. सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अगर आपके एरिया में ये लीगल नहीं है बताना कि baby girl है या baby boy, तो जो ultrasound report होगी जो डॉक्टर लिखेगा उस पर वो mention नहीं करेगा कि ये baby girl है या baby boy. इसीलिए हर ultrasound report पर ये mention नहीं होता। लेकिन कुछ एरियाज में डॉक्टर्स जो है वो mention कर देते हैं ultrasound report पर कि baby girl है या baby boy. उसको जानने के लिए क्या तरीका होता है कि जैसे ये ultrasound आप report देख रहे हैं, इस पर लिखा हुआ है एक्स वाई। ultrasound picture के साथ भी लिखा जा सकता है या ultrasound report के कॉर्नर पर भी लिखा जा सकता है। तो एक्स वाई का मतलब होता है baby boy, वो भी अगर डॉक्टर mention करे तो। सो वंस अगेन हर ultrasound report पर ये mention नहीं होता। सो अगर आपको अपनी ultrasound report पर एक्स वाई नज़र आ जाए तो मीन इट्स अ boy. इसी तरह से अगर ultrasound report पर एक्स एक्स लिखा हुआ हो या सेक्स फीमेल लिखा हुआ हो, इसका मतलब है you are going to have a baby girl, यानी कि लड़की होने वाली है। ये भी कब पता चलेगा? जब डॉक्टर ने mention किया होगा। सो, जब आप मुझे ultrasound report भेजते हैं इसलिए कि मैं ये बता दूं कि कहाँ पर लिखा हुआ है कि baby girl या baby boy, तो इजीली आप खुद जान सकते हैं कि ये mention है या नहीं। अगर आपके ultrasound report पर कहीं भी एक्स एक्स, कहीं भी एक्स वाई नहीं लिखा, कहीं भी सेक्स मेल या कहीं भी सेक्स फीमेल नहीं लिखा, तो वो मैं भी नहीं बता सकती कि ये baby girl है या baby boy. एक तरीका ये होता है कि रेडियोलॉजिस्ट ने पिक इस तरह से ली हो कि जेनिटल एरिया क्लियर हो, वाज़ेह हो, तो तब हम उसको देखकर बता सकते हैं। लेकिन रेडियोलॉजिस्ट ऐसी पिक्चर mention नहीं करता और सर को देखकर, लेग को देखकर आप gender नहीं बता सकते। Pink और blue, may you be blessed with a happy and healthy baby. मुझे उम्मीद है कि मेरी ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव होगी। इससे रिलेटेड आपने कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Like the video if you like it, comment and share and subscribe our channel. Thanks for watching.